वाट्सॉप में हुआ बड़ा बदलाव जो है आपके लिए एक फायरे मन्द गूगल ने भले ही कुछ महीने अपले पहले एंडरोयड नूगा में एकदम नया नोटिफिकेशन सिस्टम दिखाया हो लेकिन अभी तक वाट्सॉप नोटिफिकेशन इस नये एंडरोयड वर्जन के मुताबिक नहीं बदले थे हलांकि अब वाट्सॉप का नया बीटा वर्जन 2.17.13 एंडरोयड नूगा की नोटिफिकेशन को पूरी तरह से सपोर्ट करेगा गूगल प्ले बीटा प्रोग्राम पर वाट्सॉप का ए नया वर्जन मौजूद है नये वर्जन में पर तेक कनवर्जेशन के सभी अनरीड मैसेज दिखाई देंगे जबकि पहले सिर्फ लैटेस्ट मैसेज दिखाई पड़ते थे इसकी अलावा नया मैसेज आने पर क्रिक रिपलाई गाइब नहीं होगा जिससे यूजर को काफी परसानी होती थी अब परसानिया जेलनी नह वाइड नुगा नोटिफिकेशन सिस्टम को सपोर्ट करने के बाद अगर आप अलग-अलग कनवर्जेशन के साथ कई वाट्स आप मैसेज प्राप्त करते हैं तो नोटिफिकेशन विंडो ये सभी एक साथ नगराएंगे लेकिन यूजर्स एके करके उनका रिपलाई कर सक अलग-अलग तरह से वाट्स आप मैसेज लोग अस्क्रीन और नोटिफिकेशन पेन दोनों जगह उपलाब ढोंगे हलांके जब आप रिप्लाई करेंगे तो यह आपसे पीन पैटर्न या फिंगर प्रिंट के लिए जरूर पुछेगा वाट्स आप पर एंडर्वाइड न जिसमें कहा गया था कि एंडर्वाइड 7.0 नूगा और एंडर्वाइड 7.1 नूगा पर चलने वाले डिवाइज में वाट्स आप का बीटा वर्जन 2.17.13 में यह फिचर्ट होंगे अभी तक आपने मेरी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हो तो आप जल्दी से जल्दी मेरी चैनल को सबस्क्राइब कर ले ताकि और भी अच्छी अच्छी जनकारिया आप हमसे पां सके तो जल्दी कीजिए सबस्क्राइब कर ले और साथी साथ अपने दोस्तों के साथ मे से भी सबस्क्राइब करने के लिए बोले ताकि आपके साथ यह भी हमसे कुछ अच्छी जैनकारियां पासके हर चीज में अच्छी